लोकसभा चुनाव की मतगणना से पहले प्रदेश congress कार्यालय में बैठक आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास और विधानसभा मुख्य सचेतक महेश जोशी ने की। बैठक में मतगणना में रहने वाले एजेंटों को सावधानियां और दिशा निर्देश की जानकारी दी गई। इस दौरान पत्रकारों से बातचीत करते हुए मंत्री खाचरियावास ने बताया कि बैठक में कांग्रेसी एजेंटों को मतगणना के संबंध में आवश्यक निर्देश दिए जा रहे हैं। वहीं मंत्री खाचरियावास ने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi पर भी निशाना साधा। बैठक में Jaipur शहर उम्मीदवार ज्योति खंडेलवाल और विधायक अमीन खान सहित कांग्रेसी कार्यकर्ता और पदाधिकारी मौजूद रहे।
लगता है कि पांच वर्ष तक प्रधानमंत्री जी ने झूठ बोला, जो वादे किए वो पूरे नहीं किए, अब वो भोलेनाथ की शरण में जाकर माफी मांगने के लिए गए हैं, तो मुझे माफ कर दो और मुझे वापस मौका दो। तो भोलेनाथ की शरण में जाकर पहले आशीर्वाद हम लोग ले चुके हैं। जब आशीर्वाद पहले ही congress पार्टी को, राहुल गांधी को, congress के कैंडिडेटों को मिल चुका है, तो पांच वर्ष तक जब सत्ता modi जी को मिली तब तो उन्होंने गुफा में जाकर ये प्रण नहीं लिया कि साहब मैंने जो वादे किए वो पूरे करूंगा। अब प्रायश्चित के लिए वो गुफा में गए हैं। तो मेरा ये मानना है कि राजस्थान देश के इन तीन स्टेट में ज़्यादा माहौल बनाने की उन्होंने कोशिश की, एम पी, गुजरात और राजस्थान, और ये राज्य भी इनको हराएंगे bjp को। और मैं इतना कह सकता हूँ, इस देश में congress पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरेगी और congress पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनेगी और हमें भरोसा है राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री।